जैसा कि आप सभी को पता है कि डिस्ट्रिक्ट पोर्टल काफ़ी दिनों से काम नहीं कर रहा था, जिसकी वजह से इसमें जितने भी सर्विस थे कोई भी सर्विस काम नहीं कर रहा था। अगर अभी बात करें इस समय की सिचुएशन में तो करीबन पंद्रह दिन हो गया लगभग इसमें जो भी आय जाति और निवास बनाने का ऑप्शन था केवल वो काम कर रहा था, लेकिन अब आय जाति निवास के अलावा जो दूसरे भी सर्विस थे वो भी स्टार्ट हो चुके हैं। तो हे गाइस, स्वागत है आप सभी का एक और शानदार वीडियो में। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, आय जाति और निवास विकलांग और हैसियत प्रमाण पत्र ही बनाने का केवल इसमें आप लोग को ऑप्शन मिलता था, जहां से आप लोग अप्लाई कर सकते थे। लेकिन अगर आप लोगों को कोई भी स्टेटस चेक करना होता था आय जाति निवास या फिर किसी का भी, तो आप लोग अभी चेक नहीं कर पाओगे। या फिर आप लोग को अगर मान लीजिए कोई भी सर्टिफिकेट डाउनलोड करना हो तो आप लोग डाउनलोड भी करंटली नहीं कर सकते हो। इसके अलावा और सर्विस इसमें कोई भी काम नहीं कर रहा था, लेकिन अब धीरे धीरे देखिए स्टार्ट हो चुका है। इसमें कौन सा सर्विस काम कर रहा है आप लोगों को इस वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं, और कब तक ये पूरी की पूरी के तरीके से काम करने लगा, पूरी तरीके से ये सर्विस में आएगा, आप लोगों को कंप्लीट डिटेल्स यहाँ पर देने वाला हूँ। तो जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं फायर सर्विसेज में यहाँ पर ये सर्विस काम कर रहा है, यानी कि इससे पहले आ जाति निवास वाला केवल काम करता था प्रमाण पत्र में ही, लेकिन अब फायर सर्विसेज भी धीरे धीरे काम करना शुरू कर चुका है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि A E for application for storage and transport transport ये सर्टिफिकेट जो यहाँ पर होता है, ठीक है, ये भी काम करना धीरे धीरे शुरू हो चुका है, ठीक है। यानी कि इसी तरीके से धीरे धीरे सारे सर्विस इसमें स्टार्ट होंगे। अब तो E district के और भी ज़्यादा मतलब स्टोरेज को और ज़्यादा बढ़ाना होगा, सर्वर को और ज़्यादा फास्ट करना होगा, क्योंकि आप लोग को पता होगा कि यूपी राशन कार्ड के जो आ, सिस्टम था, जो तरीका था, वो भी धीरे धीरे बदल चुका है, क्योंकि अब ऑनलाइन तरीके से अप्लाई करने के बाद भी वहाँ पर जमा होगा और ऑनलाइन तक कर, ऑनलाइन अप्लाई करने का तरीका एक माध्यम है E district. तो इसीलिए E district को यहाँ पर और ज़्यादा इम्प्रूव किया जा रहा है, ठीक है, जिसकी वजह से स्टोरेज का प्रॉब्लम ना हो, सर्वर का कोई प्रॉब्लम ना हो। आप लोगों ने इससे पहले एक फेस किया होगा E district में कि अगर कोई आ, कोई भी प्रमाण पत्र बना रहे हो, जिसे आ जाति निवास कोई भी प्रमाण पत्र बना रहे हो, तो उस बनाते समय जो हम लोग जो भी हम लोग डॉक्यूमेंट अपलोड करते थे, ठीक है, उसमें एक प्रॉब्लम था, एक कंडीशन था कि जो भी डॉक्यूमेंट अगर आप लोग एक बार अपलोड कर देते हो तो उससे दोबारा से हटाया नहीं जा सकता, ठीक है, या फिर उसे दोबारा से रजिस्ट्रेशन आप लोग को करना पड़ता दूसरे दूसरे आईडी से, ठीक है। तो यही दिक्कत था और इसी सब दिक्कत को जो है सुधार किया जा रहा है, जिससे कि आने वाले समय में कोई भी प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि जितने भी फायर सर्विसेज हैं, फायर सर्विसेज फिलहाल वर्किंग में हैं, एमआईएस भी वर्क कर रहा है, लेकिन इसके अलावा यहाँ पर कोई भी दूसरा सर्विस वर्क नहीं कर रहा है, चाहे राशन कार्ड हो या फिर खतौनी हो, पंचायती राज का कोई सर्विस हो, कोई भी सर्विस में काम नहीं कर रहा है। अगर यहाँ पर मान लीजिए स्टेटस चेक में जाते हैं, जैसे कोई मेरा आय जाति का कोई प्रमाण पत्र का स्टेटस चेक करना है, तो यहाँ से अगर मैं सेलेक्ट करके अगर दर्ज करे पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देख रहे हैं लिख रहा है you are not authorised, यानी कि मुझे बोल रहा है कि आप ऑथेंटिकेट नहीं हो, मतलब कि ऑथेंटिकेटेड पर्सन नहीं हो आप, यानी कि जो यहाँ पर मैं डेटा फिल किया हूँ इस डेटा को वो नहीं ले रहा है। इसका मतलब सीधा ये है कि जो पुराने समय में जितने भी डॉक्यूमेंट बने हैं या फिर अभी अप्लाई हुए हैं, उन सभी का स्टेटस हम यहाँ पर चेकआउट नहीं कर सकते हैं।
ठीक है। तो इस तरीके से ई डिस्ट्रिक्ट की जो पोर्टल है वो सर्विस धीरे-धीरे काम करना शुरू कर चुका है और अब आने वाले समय में धीरे-धीरे सारे के सारे सर्विस जो है बहाल कर दी जाएंगी, चाहे वो किसी भी विभाग की सर्विसेज हों। तो यहाँ पर जो बात आती है राशन कार्ड में यूनिट जोड़ने के लिए या फिर नया राशन कार्ड अप्लाई करने के लिए, तो देखिए ये तो फ़िलहाल जो भी खाद्य विभाग की तरफ से ये बोल ही दिया गया है कि जब तक ऑनलाइन ही कर करने के बाद ही जो डॉक्यूमेंट जो है अपने तहसील में जमा करने होंगे, ठीक है। तो ये देखिए फ़िलहाल सहज में E डिस्ट्रिक्ट में ये काम नहीं कर रहा है, ठीक है, ये सर्विस काम नहीं कर रहा है, लेकिन आने वाले समय में बहुत ही जल्दी से जल्दी ये सर्विस काम करेगा, क्योंकि देखिए यही एक माध्यम है जिसके ज़रिए से हम लोग राशन कार्ड ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा लोगों के ऊपर असर पड़ रहा है, खासतौर से सीएसपी संचालक जो लोग ये काम करते हैं और जो भी भाई लोग हैं जिन लोगों का राशन कार्ड में यूनिट जोड़ना है या फिर नाम डालना है, ठीक है, उन लोगों के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा है। अगर किसी का ई डिस्ट्रिक्ट से आप लोग चेकआउट करोगे तो ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो इस वीडियो में यहीं तक मिल।